हेलो my beautiful ladies, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये हरियाली तीज मेकअप लुक। या फिर आपके पास कोई रामा ग्रीन कलर की साड़ी हो तो उसके साथ भी आप ऐसे, ऐसा टाइप का मेकअप कर सकते हैं। इसमें मैं आपके साथ शेयर करूँगी हेयर स्टाइल कि आप किस प्रकार से हेयर स्टाइल रख सकते हैं। और अगर आपको मेकअप अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस करिए ताकि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिले। आपको मेरे ऊपर कैसे टाइप के बाल अच्छे लगे, मैं हेयर स्टाइल में ज़्यादा अच्छी लग रही थी कि खुले बालों में, ज़रूर बताइएगा। आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने अपने फेस को अच्छे से वॉश कर लिया था। मेकअप को लगाने से पहले फेस को अच्छे से वॉश कर लीजिए ताकि कोई भी डर्ट वगैरह हमारे फेस पर ना रहे। इसके बाद मैं यहाँ पर अप्लाई करूँगी ये सनस्क्रीन लोशन। आप कोई सा भी मॉइस्चराइज़र यूज़ कर सकते हैं, आप जो भी मॉइस्चराइज़र यूज़ करते हैं। इसको हम अच्छे से मसाज करते हुए अपने फेस पर अच्छे से लगा लेंगे। इसके बाद मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ ये प्राइमर और साइनर है, तो इसको मैं लगा लूँगी। ऑयल है ये, तो इसको भी मैं अच्छे से अपने फेस पर लगा लूँगी और इसको भी मैं मसाज जैसे अपने फेस पर कर लूँगी। तो अभी मैं लगा रही हूँ यहाँ पर लिक्विड ग्लिटर, क्योंकि मैं चाहती हूँ थोड़ा सा ग्लॉसी ग्लॉसी टाइप का मेकअप, तो इसके लिए मैं यहाँ पर लिक्विड ग्लिटर लगा रही हूँ। तो इसको भी मैं अच्छे से, देखिए मैंने अपने चीक्स, चिन, नोज़ और मैंने अपने फोरहेड पर लगा लिया है। इसको भी मैं अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी अपने हैंड से ही और देखिए इससे एक अच्छा सा ग्लॉसी सा लुक आ जाता है। इसके बाद मैं अपने लिप्स को भी मॉइस्चराइज़र कर लूँगी। तो लिप बाम लगा लिया है मैंने। अब मैं अपने आईब्रोज़ को फिल कर लूँगी। तो मैं अपने आई शैडो पैलेट से ही इस अपने आईब्रोज़ को अच्छे से फिल कर ले रही हूँ। दोस्तों, मेकअप से मुझे जज मत करिएगा क्योंकि मुझे बहुत अच्छा मेकअप करना नहीं आता है। बस मैं लर्न कर रही हूँ, मेकअप को सीख रही हूँ और जितना भी मुझे आता है मैं उसको आपके साथ शेयर कर रही हूँ, क्योंकि बहुत सारे मेरे जैसे लोग हैं जिनको बिल्कुल भी मेकअप करना नहीं आता है, तो मेरी ये वीडियो उनको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे। बहुत अच्छे अच्छे लोग भी हैं जो बहुत ही अच्छा मेकअप करते हैं, जिनसे मैं इंस्पायर्ड होती हूँ। तो मैं, मेरे को भी लगता है कि मैं भी वैसा ही मेकअप सीखूँ, तो मैं थोड़ा थोड़ा सा अपने आप को मेकअप सीख रही हूँ अपने आप से। तो बस यहाँ पर मैंने अपने आई शैडो, अपने प्राइमर लगा लिया अपने आईज़ के लिड पर। उसके बाद मैंने यहाँ पर ग्रीन, रामा ग्रीन कलर का आई शैडो ले लिया है। इसको मैं अच्छे से स्मज करते हुए, इसको अच्छे से ब्लेंड करते हुए देखिए मैं इसको लगा ले रही हूँ जब तक कि मुझे अच्छा सा कलर ना मिल जाए। तो बस मैंने इसको सबसे पहले अपनी आईलिड पे लगाया है। इसके बाद मेरी जो साड़ी है उसमें गोल्डन कलर का वर्क है, तो यहाँ पर मैं गोल्डन आई शैडो से इसको डिफाइन कर रही हूँ।
तो क्रीज पर मैंने लगाया गोल्डन कलर और लिड पर लगाया है मैंने ग्रीन कलर। उसके बाद मैं ये ग्लिटर लगा लूँगी, रामा ग्रीन कलर का ही ग्लिटर है, तो इसको मैं अपनी रिंग फिंगर से टैप टैप करते हुए ये ग्लिटर लगा ले रही हूँ। तो मेरा आई शेडो अभी कंप्लीट हो गया है। कैसा लगा आपको? थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो बताइएगा ज़रूर, लाइक करिएगा वीडियो को। अभी मैं जेल आईलाइनर लगा रही हूँ यहाँ पर। तो वेट एंड वाइल्ड का मैं जेल आईनर आई लाइनर लगा रही हूँ। मैं बहुत सारे प्रोडक्ट्स वेट एंड वाइल्ड के ही यूज़ करती हूँ क्योंकि बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल होते हैं, बहुत सस्ते होते हैं। तो यहाँ पर मैंने विंग आईलाइनर ड्रॉ कर लिया है। जेल आईनर आईलाइनर लगाना बहुत ही ज़्यादा आसान होता है, या फिर पेन लाइनर हो या फिर ये वाला लाइनर हो, ये दोनों ही बहुत अच्छे होते हैं। इसके बाद मैं मस्कारा लगा लूँगी अपने आईज़ पर, आई पर। अभी मैंने यहाँ पर वेट एंड वाइल्ड का फ़ोटो फोकस स्टिक फाउंडेशन लिया है, तो ये मेरा शेड है सॉफ्ट बेज। तो बस इसको भी मैं अच्छे से लगा लूँगी और फिर मैं इसको अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। तो एक डैम ब्यूटी ब्लेंडर से मैं अपने इसको फाउंडेशन को अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। फाउंडेशन को ब्लेंड करना बहुत ही ज़रूरी होता है ताकि जो हमारा फाउंडेशन है बहुत ज़्यादा पैची पैची सा ना लगे और मैं बहुत ज़्यादा भी नहीं लगाती हूँ क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा लेयर लगाना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। तो इसके लिए मैं ज़्यादा मोटा वाला फाउंडेशन नहीं लगाती हूँ कि बहुत ज़्यादा लेयर लगा ली हो। इसको हम अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। अपनी नेक पे भी ब्लेंड लगाइएगा फाउंडेशन ज़रूर, क्योंकि फिर नहीं तो फिर नेक अलग अलग से दिखती है। तो बस मैंने अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। इसके बाद मैं यहाँ पर लगा रही हूँ मिलानी का कंसीलर, बहुत ही अच्छा वाला कंसीलर है, तो इसको भी मैं लगा लूँगी। तो मैंने अंडर आइज़ लगा लिया है क्योंकि मेरे डार्क सर्कल्स हैं, तो उसको भी मैं अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। फोरहेड पर लगाया था और मैंने अपने लिप्स के ऊपर भी लगा लिया था। इसको हम अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। बहुत अच्छे से ब्लेंड होता है ये वाला कंसीलर। अगर आप कोई भी अच्छा कंसीलर ढूंढ रहे हैं तो ये मिलानी का कंसीलर ज़रूर यूज़ करिएगा। ये बहुत अच्छा वाला कंसीलर है और बहुत अच्छे से कवरेज भी देखता देता है। देखिए मेरे पूरे डार्क सर्कल्स हाइड हो गए हैं। तो इसको मैं अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। अभी मैं यहाँ पर लूज़ पाउडर यूज़ कर रही हूँ, तो इससे मैं अपने जो कंसीलर है उसको अच्छे से सेट कर लूँगी, नहीं तो फिर वो क्रीज़ी क्रीज़ी हो जाएगा। तो कंसीलर को हमेशा ज़रूर बेक करना चाहिए। इसके बाद मैं यहाँ पर लगा रही हूँ सेटिंग स्प्रे। तो वेट एंड वाइल्ड का ही मैंने सेटिंग स्प्रे यूज़ किया है, इससे जो हमारा बेस है अच्छे से सेट हो जाएगा। अभी मैं करूँगी कंटोरिंग, तो यहाँ पर मैं एक पतले से ब्रश से शेप दे लूँगी।
तो चिन को, फिर नोज़ को नोज़ को भी कंटो कंटोरिंग ज़रूर करना चाहिए, इससे हमारी नोज़ है जो पतली पतली सी लगने लगती है। अभी मैं इसको अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी।
अच्छा जरा वो चाबी देना।
इसके बाद मैं यहाँ पर लगा रही हूँ पिंक कलर का ब्लश।
कोई और है जो इस चाबी के बारे में कुछ जानता हो?
तो बहुत ज़्यादा नहीं लगाऊँगी, बस थोड़ा थोड़ा सा मैं लगा लूँगी। इसके बाद मैं मास्टर क्रोम का गोल्डन हाइलाइटर है, ये बहुत अच्छा हाइलाइटर है और जो हमारी स्किन, इंडियन स्किन टोन है ना, उसके ऊपर ये बहुत ज़्यादा सूट करता है। तो इसको भी मैं लगा लूँगी। तो चीक्स पर लगा लिया है, नोज़ पे लगा लिया है, फोर हेड पर और थोड़ा सा चिन पे भी लगा लूँगी।
अच्छा इस गिरीश और
हाइलाइटर लगाने से ही एकदम हमारे फेस का जो लुक है, मेकअप का लुक है, एकदम चेंज हो जाता है। तो हाइलाइटर ज़रूर यूज़ करिएगा। अभी मैं इनर कॉर्नर पर लगा लूँगी आइज़ के और आईब्रोज़ के के ऊपर भी लगा लूँगी, आईब्रोज़ के पास भी। अभी मैं लगा रही हूँ काजल। इसके बाद जो हमने आई शेडो के कलर लिए थे आइज़ पर, वही हम अपने अंडर आइज़ भी इनको अच्छे से स्मश कर लेंगे। तो वही जो रामा ग्रीन कलर था वो मैंने लगा लिया है।
कहाँ रहता है कुछ
थोड़ा थोड़ा सा ही लगाएँगे, ज़्यादा बहुत ज़्यादा नहीं लगाएँगे।
बड़ा।
इसके बाद वही गोल्डन शेड भी हम थोड़ा सा लगा लेंगे। देखिए पूरा मेकअप हो जाने के बाद अभी आई शेडो का लुक एकदम अच्छे से उभर के आ गया है। पहले चाहे आप लोगों को अच्छा नहीं लग रहा होगा, बट अभी देखिए अभी अच्छा लग रहा है। मैं अपनी फेक आईलैशेस भी लगा ली हैं और यहाँ पर मैंने रेड कलर का लिपस्टिक लगाया है। तो मैं इसके साथ रेड कलर का ही बिंदी लगाऊँगी, क्योंकि मेरी जो ज्वेलरी थी वो रेड कलर की थी, रेड और ग्रीन मिक्स। तो मेरे पास क्योंकि ऐसे रामा ग्रीन कलर की कोई सी भी ज्वेलरी नहीं थी, तो बस मैंने इस प्रकार से बिंदी और रेड कलर की लिपस्टिक लगा ली है। मैंने बीच में पार्टीशन कर लिया है हेयर को और मैंने आज बहुत अच्छे से मांग भी भरी थी। और इसके बाद हम इस प्रकार से दोनों साइड को फोल्ड करते हुए अपने बाल को टाई कर लेंगे। इसके बाद थोड़ी सी फ्लेक्स भी निकाल लेंगे और इसके बाद पूरा पीछे से बालों को कॉम करते हुए एक रबर बैंड से टाई कर लेंगे। और उसके बाद जब बाद में देखिए इस प्रकार से बालों को लेके एक अंदर से निकाल के इसमें हम जो जूड़ा पिन होते हैं वो लगा लेंगे। बहुत ही इजी ये बन बनाना है। इसके बाद जो ये आते हैं ना, आजकल बहुत मिलते हैं ये गजरा, तो बस इनको भी लगा लेंगे। हेयर एसेसरीज़ बहुत सुंदर सुंदर आती है, तो इस प्रकार से हम लगा लेंगे। इसके बाद मैं अपने रेड कलर के इयरिंग्स पहन लेंगे। तो मैं देखिए इस प्रकार से इनमें जो आजकल चल रहे हैं ना पीछे तो इस प्रकार से थोड़ा सा कैसा लग रहा है आपको मेकअप ज़रूर बताइएगा। इस प्रकार से मैं अपने पीछे इयरिंग्स के साथ भी, इसको क्या बोलते हैं मुझे नहीं पता है, ये भी इनको भी लगा लेंगे। और इसके बाद मैं अपना नेकलेस पहन लूँगी और बैंगल्स भी पहन लूँगी, क्योंकि मेरे जो साड़ी है उसमें गोल्डन और ग्रीन कलर का है, तो मैंने उसी प्रकार से सेट बना लिया है। मैं चूड़ियों का भी आपके साथ ज़रूर जल्दी ही अपना कलेक्शन शेयर करूँगी। इसके पहले मैंने अपना इयरिंग्स कलेक्शन शेयर किया था, ज़रूर देखिएगा वीडियो अगर आपने नहीं देखा होगा तो। तो ये रहा मेरा फाइनल लुक, आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। I hope आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा।